स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक पिछले 24 घंटे में देश भर में 3,390 नए मरीज मिले हैं और 103 लोगों की मौत हुई है। इस उछाल के बाद देश में कुल संक्रमित मरीजों की संख्या छप्पन हजार तीन सौ बयालीस हो गई, जबकि मौत का आंकड़ा एक हजार एक सौ छियासी दर्ज किया गया है। महाराष्ट्र में अब तक सत्रह हजार नौ सौ चौहत्तर लोग इसकी चपेट में आ चुके हैं, जबकि गुजरात में संक्रमण का आंकड़ा सात हजार के पार पहुंच गया है। दिल्ली, तमिलनाडु, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में मरीजों की संख्या तीन हजार के पार हो गई है। यूपी में नोएडा सर्वाधिक प्रभावित इलाकों में से है, लेकिन शुक्रवार की रात यहां सेक्टर अट्ठासी में सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ गई। बड़ी तादाद में लोग सब्जी और फल खरीदते हुए नजर आए। मार्केट कमेटी के सेक्रेटरी संतोष के मुताबिक नोएडा में कई कारखाने चालू हो गए हैं, जिसकी वजह से भीड़ बढ़ी है। कमेटी ने कहा है कि सब्जी मार्केट आने वालों को अब पास जारी किया जाएगा और सिर्फ 100 से 150 लोगों की एंट्री होगी। इस बीच छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में तेईस मजदूर क्वारंटाइन सेंटर से भाग गए। दंतेवाड़ा के एसपी अभिषेक पल्लव के मुताबिक मजदूरों को अरनपुर के बॉयज हॉस्टल में रखा गया था, लेकिन वे वहां से भाग निकले। चिंता की बात यह है कि लॉकडाउन के तीसरे चरण में कोरोना मरीजों के मिलने की रफ्तार सबसे तेज है। बीते चार दिनों में देश में लगभग चौदह हजार नए मरीज coronavirus के मिल चुके हैं। Bureau report, Go News.